भारत के location के बारे में, ठीक है। ये भारत का यहाँ पर नेशनल एम्बलम है, ठीक है, जिसमें यहाँ पर ये सत्यमेव जयते लिखा हुआ है और सत्यमेव जयते जो है ये हमने मुंडक उपनिषद से लिया है, है ना। अलग अलग तरीके के उपनिषद हैं, उसमें से मुंडक उपनिषद से ये सत्यमेव जयते जो लिखा गया है ये शब्द यहाँ पर लिया गया है, ठीक है। ये भी आप याद रखना, अगर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की आप तैयारी करोगे तो आपसे ये सवाल जो है वो पूछा जा सकता है। चलिए अब बात करेंगे India is a vast country, है ना। India is a vast country क्यों बोला जा रहा है भाई? क्योंकि यहाँ पर क्या है कि अगर आप प्यारे भारत का यहाँ पर मैप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि भारत में अलग अलग तरीके की चीजें हैं, ठीक है। वास्ट कंट्री कैसे बोल रहे हैं, जैसे आप ये मैप देखो, ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लद्दाख यहाँ पर हो गया, ठीक है, और इसके नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको ये तमिलनाडु देखने को मिल रहा है, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश हो गया, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको गांधीनगर गुजरात देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से अगर ऊपर से लेकर नीचे तक, ठीक है, और यहाँ राइट से लेकर लेफ्ट तक अगर आप देखोगे तो भारत यहाँ पर क्या है कि बहुत ही ज्यादा विशाल कंट्री आपको देखने को मिल रहा है, और इसी वजह से यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि भारत जो है वो एक यहाँ पर वास्ट कंट्री है, ठीक है। दूसरी बात, lying entirely in the northern hemisphere, the mainland extend between latitude 8 degree 4 unit north and 37 degree 6, uh, 37 degree 6 minute north and longitude 68 degree 7 minute east and 97 degree 25 minute east, ठीक है। अब ये है क्या, इस चीज को समझते हैं। इसके लिए मैं आपको ये जो यहाँ पर फोटो है ये मैं आपको दिखाता हूं, ये आपके बुक में भी दिया हुआ है। सो अगर आप देखेंगे तो यहां पर क्या है कि ये पूरा का पूरा ग्लोब है, ठीक है। अब अगर आप देखोगे तो यहां पर मैं एक लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है, इस, एक इस लाइन को देखिएगा आप, ठीक है, और उसके बाद एक इस लाइन को देखिएगा, ठीक है। अब इसमें अगर आप देखेंगे तो इसी तरीके से अगर आप यहां पर ये लेटी हुई लाइंस देखेंगे तो वो भी आपको बहुत सारी देखने को मिलती हैं। जैसे ये जीरो यहां पर हो गया और यहां पर आपको 90 डिग्री देखने को मिल रहा है, तो इसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो 90 लाइन जो है वो ऊपर की तरफ देखने को मिलेंगी और 90 जो लाइन से लेटी हुई इनको हम यहाँ पर नीचे देखेंगे और ये टोटल एक यहाँ पर हो गया। तो टोटल अगर आप यहाँ पर बात करेंगे तो टोटल जो यहाँ पर लाइंस है कितनी, 181, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं लैटिट्यूड्स, ठीक है। ये हो गया आपका लैटिट्यूड्स। अब अलग-अलग तरीके की लैटिट्यूड्स हैं, ठीक है। जो ये जीरो डिग्री पर आपको ये देखने को मिल रहा है, जो ये जीरो डिग्री वाली लाइन यहां पर है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इक्वेटर। अब अगर आप इक्वेटर को यहां पर समझ गए तो अब आपको एक चीज समझ में आ रहा है कि इक्वेटर के ऊपर वाला जो पार्ट यहां पर होता है इसको हम बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और नीचे वाला जो पार्ट यहां पर होता है इसको हम बोलते हैं सदर्न हेमिस्फीयर। ये बात क्लियर हो गई सबको, है ना, कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर इसके ऊपर आएगा, सदर्न हेमिस्फीयर जो है ये इसके नीचे आपको देखने को मिलेगा। अब अगर आप इंडिया को देखोगे तो इंडिया यहां पर है, है ना, ये इंडिया है। तो मुझे एक बात बताओ, इंडिया जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है ना, कंप्लीटली जो है ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिल रहा है। सदर्न हेमिस्फीयर में कोई रीजन है क्या उसका? बिल्कुल नहीं है।
इसी तरीके से ये जो पर्टिकुलर लाइन होती है जीरो डिग्री, जो मैंने वर्टिकल लाइन यहाँ पर खींची है, इसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूड, ठीक है, इसे हम यहाँ पर लॉन्गिट्यूड के नाम से जानते हैं। अच्छा, लॉन्गिट्यूड का टोटल नंबर कितना होता है, 180 यहाँ पर आपको टोटल नंबर देखने को मिलेगा। लैटिट्यूड्स का जो नंबर है वो है आपका यहाँ पर 181, और अगर लॉन्गिट्यूड का नंबर देखेंगे तो 180 कैसे, जैसे देखिए, जैसे अगर मान लीजिए कि ये जीरो डिग्री है, है ना, जीरो डिग्री के बाद 180 degree east, 180 degree west, so 180 ये यहाँ पर हो गया। उसके बाद अगर आप दूसरा नंबर यहाँ पर देखेंगे तो 180 जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। टोटल यहाँ पर जो लॉन्गिट्यूड्स हैं ये आपको 360 यहाँ पर देखने को मिलेंगे, है ना। सिंपल सी बात यहाँ पर ये हुई कि भाई ये देखो, ये हमने क्या किया कि ग्लोब को खोल कर रख दिया है, है ना। सो अब यहाँ पर क्या होगा, ईस्ट डायरेक्शन में जैसे ये लॉन्गिट्यूड होता है ना, ये क्या करता है, ये यहाँ पर इसको ईस्टर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड करेगा और यहाँ पर ये वेस्टर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड करेगा। अब अगर आप देखेंगे तो जीरो से लेकर 180 डिग्री ईस्ट में यहाँ पर आपको लाइंस देखने को मिलेंगी, जीरो से लेकर 180 डिग्री वेस्ट में आपको लाइन देखने को मिलेंगी, 180 डिग्री ईस्ट, 180 डिग्री वेस्ट, तो टोटल कितने हो गए, 180 प्लस 180 is equal to 360। अब आप बोलोगे कि सर यहाँ पर 90, यहाँ पर 90, यहाँ पर 1 हमको ऐड करना पड़ेगा, है ना, तो टोटल कितने हो गए, टोटल यहाँ पर जो है वो आपको 181 देखने को मिले। इसी तरीके से ऊपर वाले में भी हमको करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, है ना। अगर लग रहा है तो इसका मतलब है कि आपको चीजें समझ में आ रही हैं, अगर नहीं लग रहा है तो इसके दो कारण हो सकते हैं कि या तो आपको ऑलरेडी पता है, है ना, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप बताइएगा कि नहीं समझ में आ रहा है या आ रहा है, ताकि आपको चीजें मैं अच्छे से क्लियर कराऊं। लेकिन यहां पर क्या होता है कि ये जो 180 डिग्री ईस्ट है और ये 180 डिग्री वेस्ट है ना, ये क्या होते हैं कि एक दूसरे के ऊपर ऐसे होते हैं, ठीक है, 180 डिग्री ईस्ट, 180 डिग्री वेस्ट, तो ये एक ही लाइन होती है। और इसी वजह से हम यहाँ पर क्या करते हैं, इसमें वन जो है वो यहाँ पर ऐड नहीं करते हैं, इसलिए यहाँ पर टोटल जो लॉन्गिट्यूड्स आपको देखने को मिल रहा है इनका नंबर जो है वो यहाँ पर 360 है। सो अब अगर आप देखोगे तो प्यारे भारत की location अगर आप देखो तो प्यारे भारत की जो location आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, इसमें अगर आप देखेंगे तो प्यारा भारत जो है वो पूरी तरीके से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, और उसके बाद यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आपको देखने को मिल रहा है, है ना, मतलब कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और ईस्टर्न हेमिस्फीयर, ये दोनों चीजें आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर डायग्राम से आई होप आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। कोई भी दिक्कत होती है आप मुझे यहाँ पर बताइएगा। अब यहाँ पर क्या होता है कि जितनी भी कंट्रीज हैं, है ना, उनका यहाँ पर क्या है कि सब लोगों का अलग अलग यहाँ पर लैटिट्यूड होता है। जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये लाइन यहाँ पर क्या है, ये लाइन जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ये जीरो डिग्री है, है ना। अब zero degree, one degree, two degree, three degree, four degree ऐसे करके यहाँ पर क्या हो रहा है, ये 90 डिग्री आपको देखने को मिल रहा है। बात समझ में आ रही है। इसी तरीके से नीचे अगर आप जाओगे तो यहाँ पर क्या होगा, 90 डिग्री यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा। सो यहाँ पर ये जो 90 डिग्री वाला रीजन होता है ना, इनको बोलते हैं पोल्स, है ना, 90 डिग्री नॉर्थ में अगर आप जाओगे, जैसे यहाँ पर देखो, ये जैसे इसको देखोगे आप ना, तो ये लिखा हुआ है 75 डिग्री नॉर्थ, है ना। नॉर्थ का मतलब ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात हो रही है। अगर यहाँ पर लिखा होगा तो ये लिखा होगा 75 डिग्री साउथ, मतलब कि ये सदर्न हेमिस्फीयर की बात हो रही है। सो, अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो क्या हो रहा है कि हर जगह पर, है ना, मतलब जितने भी यहाँ पर आपको ये अलग अलग तरीके के रीजन्स देखने को मिल रहे हैं, इसमें क्या है कि भारत का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट यहाँ पर बताया गया है। लैटिट्यूडनल एक्सटेंट का मतलब अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि जैसे ये वाली लाइन देखिए, ये भारत का सदर्न पॉइंट है, है ना, एक इस तरीके से मैंने ये लाइन यहाँ पर खींच दी, है ना, और उसके बाद यहाँ पर क्या है, एक लाइन मैंने यहाँ पर खींच दी, ठीक है, ये दो लाइन आपको दिख रही है। अब एक बात बताओ, ये नीचे यहाँ पर ये जीरो डिग्री है, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है ये एट डिग्री फोर मिनट, ठीक है, एट डिग्री फोर मिनट, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब ऊपर जाएँगे तो बढ़ता जाएगा ना, बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है, तो यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 37 डिग्री सिक्स मिनट, ठीक है, तो ये हो गया लैटिट्यूडनल एक्सटेंट, ठीक है, क्या हो गया ये, ये हो गया आपका लैटिट्यूडनल एक्सटेंट। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि लैटिट्यूड जो है ये है 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ तक, ठीक है। अब उसके बाद अगर आप देखेंगे तो अब हमको यहाँ पर क्या करना है कि लॉन्गिट्यूड्स यहाँ पर देखने हैं, ठीक है, ये पॉइंट समझ में आ गया ना सबको। चलिए इसको डिलीट करते हैं ताकि हम आगे अच्छे से समझ पाए। अब इंडिया जो है वो यहाँ पर ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है। ईस्टर्न हेमिस्फीयर का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि एक लाइन यहाँ पर आएगी और एक लाइन यहाँ पर आएगी, है ना। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो पर्टिकुलर लाइन है ये जीरो डिग्री है, है ना, ये जीरो डिग्री आपको जिसको ग्रीनविच मीन टाइम हम यहाँ पर कहते हैं, ये जीरो डिग्री है। आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे, ये जो पर्टिकुलर पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है ये मिल रहा है 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट, ठीक है, ये हो गया। 68 के बाद आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे, यहां पर क्या होगा, ये हो गया आपका 97 डिग्री 25 मिनट, ठीक है, मतलब यहां पर क्या है 97 डिग्री 25 मिनट आपको यहां पर ये ईस्ट देखने को मिल रहा है। यहां पर देखो दोनों जगह पर जो है वो नॉर्थ नॉर्थ लिखा हुआ है, यहां पर ईस्ट ईस्ट लिखा हुआ है। तो आपसे पेपर में डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि भाई भारत का जो लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है वो यहां पर कितना है और लॉन्गिट्यूडनल जो एक्सटेंट है वो यहां पर कितना है, तो इसको आपको याद रखना पड़ेगा। बाकी मैंने इसका पॉइंट जो है वो आपको समझा दिया कि किस तरीके से इसको यहां पर डिफाइन किया जाता है। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। अगले पॉइंट में देखो दिया हुआ है कि the Tropic of Cancer divides in the divides the country into two almost two equal parts, ठीक है। अब इसका क्या मतलब हुआ, देखिए अगर आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर मैंने आपको बताया कि ये जो पर्टिकुलर लाइन यहां पर आपको देखने को मिल रही है, ठीक है, ये जो लाइन यहां पर है ये क्या है, ये जीरो डिग्री है, है ना। फिर उसके बाद अगर इसी के ऊपर हम देखें, जैसे ये 15 डिग्री दिया हुआ है, 13 डिग्री दिया हुआ है, तो यहां पर अगर मान लीजिए कि एक लाइन में इस तरीके से यहां पर ड्रॉ करता हूं, है ना, और इसी तरीके से एक लाइन जो है मैं वो यहां पर ड्रॉ करता हूं, ठीक है, इस तरीके से ड्रॉ किया, तो ये जो पर्टिकुलर लाइन होती है ये यहां पर क्या होती है, ये होती है आपकी इक्वेटर, ठीक है, ये हो गया आपका इक्वेटर। इसके ऊपर ये जो 23.5 डिग्री है ना, या तो इसको 23 डिग्री 30 मिनट हम बोल सकते हैं, या 23.5 डिग्री बोल सकते हैं, दोनों चीजें सही है, ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो इसको बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो यहाँ पर कहलाता है। और ये जो लाइन यहाँ पर होती है इसको भी यहाँ पर 23 डिग्री 30 मिनट हम बोलते हैं, लेकिन ये नॉर्थ वाला होता है और ये यहाँ पर साउथ में होता है क्योंकि ये सदर्न हेमिस्फीयर में, तो इसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है वो यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। तो अब मुझे एक बात यहाँ पर ये समझ में आ गई कि भारत को अगर हम देखेंगे, ये येलो कलर में जो आपको देखने को मिल रहा है ये नीचे की तरफ है, है ना। तो यहाँ से क्या है कि इक्वेटर तो पास नहीं हो रही है, इक्वेटर साउथ अमेरिका से पास हो रहा है, अफ्रीका से पास हो रहा है, लेकिन भारत से यहाँ पर पास नहीं हो रहा है। लेकिन अगर आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को देखोगे 23 डिग्री 30 मिनट, अच्छा एक बात ये ध्यान रख लेना कि 1 डिग्री इज इक्वल टू क्या होता है, 1 डिग्री इज इक्वल टू होता है 60 मिनट, ठीक है, और 1 मिनट इज इक्वल टू होता है 60 सेकंड, ठीक है। तो इसके बेसिस पे हम लोग क्या करते हैं कि ये रिलेशन वगैरह यहाँ पर बनाते हैं, ठीक है। तो 23 डिग्री 30 मिनट ये लिखा हुआ है। सो, अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि भारत से जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को हिंदी में अगर आप देखोगे तो इसको हम कर्क रेखा कहते हैं। सो, अगर हम देखेंगे तो ये बीच से पास हो रही है। सो, एक ऊपर की तरफ यहाँ पर ये वाला रीजन आपको देखने को मिल रहा है और एक रीजन जो है वो आपको यहाँ पर ये वाला देखने को मिल रहा है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या होता है कि ये जो है हमारे पूरे के पूरे भारत को दो इक्वल पार्ट्स में यहाँ पर डिवाइड करता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर गिवन है, ठीक है। फिर उसके बाद बोला जा रहा है कि the south east and south west of the mainland lie the Andaman and Nicobar Island and the Lakshadweep Island in Bay of Bengal and Arabian Sea respectively, ठीक है। तो अब इसका क्या मतलब हुआ, देखिए ये हो गया आपका यहाँ पर। अब देखो जैसे अगर हम यहाँ पर नॉर्मल जो डायरेक्शंस होती हैं उनके बारे में बात करेंगे, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया और यहाँ पर ये वेस्ट हो गया। तो जब हम यहाँ पर साउथ ईस्ट के बारे में बात करेंगे तो ये हो गया, साउथ वेस्ट की बात करेंगे तो ये हो गया, ठीक है। सो अगर मान लीजिए कि मध्य प्रदेश, ठीक है, हमारे देश का जो दिल है वो यहाँ पर मध्य प्रदेश है। सो अगर हम यहाँ से इस तरीके से बात करें, है ना, ये वाला, तो ये हो गया आपका साउथ ईस्ट, क्योंकि ये ईस्ट है, ये आपका साउथ है, ये आपका नॉर्थ है, ये वेस्ट है, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे तो ये क्या है, ये आपका साउथ वेस्ट हो गया। सो साउथ ईस्ट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको अंडमान एंड निकोबार आइलैंड देखने को मिलेगा और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपका लक्षद्वीप आइलैंड देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एक बात ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो है ये बे ऑफ बंगाल है, है ना, और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये अरेबियन सी है और बे ऑफ बंगाल में अंडमान एंड निकोबार आइलैंड देखने को मिलता है और यहाँ पर अरेबियन सी में जो है वो लक्षद्वीप आइलैंड आपको देखने को मिलता है, है ना। तो ये location आपको यहाँ पर याद रखनी है। बाकी आइलैंड वगैरह जो है ये हम चैप्टर 2 में भी डिस्कस करेंगे, है ना, लेकिन अभी के लिए आपको थोड़ा सा location वगैरह यहाँ पर पता होना आवश्यक है, ठीक है। फिर उसके बाद the southern most point of the Indian Union, ठीक है, Indira Point got submerge under the sea water in 2004 ड्यूरिंग द सुनामी, है ना। अब जैसे क्या होता है कि सबसे साउथ में हमारा कौन सा पॉइंट है, तो सबसे साउथ में अगर हम पॉइंट यहाँ पर देखेंगे तो उसको हम बोलते हैं इंदिरा पॉइंट। और इंदिरा पॉइंट जो है वो यहाँ पर क्या है कि 2004 में जब सुनामी यहाँ पर आई थी उसकी वजह से इंदिरा पॉइंट जो है वो समुद्र में डूब गया था, ठीक है। अब देखिए कुछ चीजें मैं आपको बता रहा हूं, इसको ध्यान से देखना। अब जैसे मान लीजिए कि कौन-कौन से स्टेट हैं जहां से कर्क रेखा आपको पास होती हुई दिखाई देती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है, ठीक है। तो ये तो एक अच्छा क्वेश्चन है, इसको याद रखना है। ये हो गया आपका गुजरात, ये हो गया आपका राजस्थान, ये हो गया आपका मध्य प्रदेश, फिर ये हो गया आपका छत्तीसगढ़, फिर ये हो गया आपका, ठीक है, झारखंड, झारखंड, फिर ये हो गया आपका वेस्ट बंगाल, फिर ये हो गया आपका त्रिपुरा, ठीक है, ये हो गया आपका त्रिपुरा, और फिर ये हो गया आपका मिजोरम, ठीक है। ये सारे के सारे जो आठ स्टेट आपको देखने को मिलते हैं, यहां से क्या होता है कि ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो यहां पर पास होती है, ठीक है। अब यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये आपका हो गया नंबर वन, ये हो गया राजस्थान, ये हो गया आपका मध्य प्रदेश, ये हो गया आपका छत्तीसगढ़, ये हो गया आपका झारखंड, ये हो गया आपका वेस्ट बंगाल, ये हो गया आपका त्रिपुरा और ये हो गया आपका मिजोरम। ये आठ स्टेट के नाम ऐसे याद रखने हैं, जैसे अगर आपको कोई सोते सोते उठाए है ना कि चलो बताओ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहां कहां से पास होती है, तो इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। फिर दूसरी बात मैंने आपको यहां पर यह बताई, बाकी मैंने ये अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप वगैरह जो है वो आपके साथ यहां पर डिस्कस कर लिया है। अब अगर आप देखेंगे तो यहां पर क्या है कि अलग-अलग तरीके के रीजन्स हैं, ठीक है। अब जैसे यहां पर अगर आप देखोगे तो यहां पर क्या है कि ये इंदिरा कोल जो आपको देखने को मिलेगा एक जगह ये है, है ना। सो अगर मान लीजिए कि आपसे कोई ये पूछे कि नॉर्दर्न मोस्ट यहां पर पॉइंट कौन सा है, ठीक है, जो नॉर्दर्न मोस्ट यहां पर पॉइंट है, ठीक है, उसका नाम आपको यहां पर बताना है कि जो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट होगा वो यहां पर क्या होगा, तो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट जो है ये आपको इंदिरा कोल यहां पर देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपसे कोई यहां पर सदर्न मोस्ट पॉइंट यहां पर पूछेगा, ठीक है, जो हमारा सदर्न मोस्ट पॉइंट है, ठीक है, सदर्न मोस्ट पॉइंट, तो अगर ये आपसे कोई पूछेगा तो सदर्न मोस्ट पॉइंट जो है ये आपको इंदिरा पॉइंट देखने को मिलेगा, है ना। मतलब कि सबसे नॉर्थ में जो हमारा पॉइंट है ये इंदिरा कोल है और जो सबसे साउथ में है वो आपको इंदिरा पॉइंट देखने को मिलेगा। लेकिन यहां पर क्या है कि इंदिरा पॉइंट जो है वो यहां पर डूब चुका है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर हो सकता है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी रखनी है, ठीक है। अब मैं आपको एक यहां पर क्वेश्चन दे रहा हूं, क्वेश्चन में आपको मुझे यह बताना है कि जो सबसे ईस्ट में यहां पर पॉइंट है, है ना, जो सबसे ईस्ट में आपको पॉइंट देखने को मिल रहा है वो यहां पर कौन सा है और सबसे वेस्ट में कौन सा पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे मैंने नॉर्थ वाला बता दिया, साउथ वाला बता दिया, ईस्ट वाला आपको बताना है और आपको वेस्ट वाला बताना है, ठीक है। इस सेशन को देखते देखते उसकी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ यहां पर शेयर कर दूंगा, लेकिन अभी के लिए अगर आपको पता है तो आप उसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं।